दोस्तों, आज की सबसे पहली और बड़ी खबर, झारखंड में जल्द वापस मिलेंगे चोरी की गई बाइक। झारखंड में चोरी की गई बाइक अब जल्द आसानी से वापस मिलेंगे। इसके लिए चोरी हुई बाइक का विवरण झारखंड पुलिस की वेबसाइट में डाला जाएगा। इसमें एक पेज मिसिंग व्हीकल का है। इसमें आपकी चोरी हुई बाइक का प्रकार, उसका रजिस्ट्रेशन नंबर और इंजन नंबर डाला जाएगा, जिससे चोरी हुई बाइक आसानी से मिल पाएगी। झारखंड में जेएसएससी और जेपीएससी में शुरू हुई नियुक्ति की प्रक्रिया। झारखंड कर्मचारी चयन आयोग और झारखंड पब्लिक सर्विस कमीशन यानी जेपीएससी के द्वारा विभिन्न पदों के लिए ऑनलाइन आवेदन 5 अप्रैल से लेने की प्रक्रिया शुरू की गई है। नियोजन नीति में बदलाव के बाद कार्मिक विभाग ने झारखंड कर्मचारी चयन आयोग यानी जेएसएससी को झारखंड में प्लस टू स्कूलों में विभिन्न विषयों के शिक्षकों की कमी को देखते हुए नियुक्ति प्रक्रिया शुरू करने की अनुशंसा की थी। झारखंड के मुख्यमंत्री श्री hemant soren ने किया रिम्स में कई स्वास्थ्य सेवाओं का शुभारंभ। झारखंड के मुख्यमंत्री श्री hemant soren ने रिम्स में कई स्वास्थ्य सेवाओं का शुभारंभ किया है। बुधवार को स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता के साथ रिम्स पहुंचे सीएम hemant soren ने झारखंड की जनता को एक साथ कई सौगातें दी हैं। इन स्वास्थ्य सेवाओं के शुरू होने के बाद अब रिम्स में मरीजों को किसी भी जांच के लिए बाहर जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। झारखंड में चार प्रतिशत बढ़ेगा महंगाई भत्ता। झारखंड सरकार के कर्मचारियों का महंगाई भत्ता चार प्रतिशत बढ़ाया जा सकता है। केंद्र सरकार की तर्ज पर झारखंड में भी कर्मियों का महंगाई भत्ता बढ़ाने से संबंधित प्रस्ताव तैयार किया गया है। हाल ही में भारत सरकार के कर्मचारियों का महंगाई भत्ता बढ़ाकर बयालीस फीसदी किया गया है। झारखंड में पेंशन लाभार्थियों की संख्या में हुई 200 प्रतिशत की वृद्धि। झारखंड में बड़े पैमाने पर विभिन्न पेंशन योजनाओं से लोगों को लाभ मिला है और लाभार्थियों की संख्या में 200 प्रतिशत तक की वृद्धि हुई है। महिला बाल विकास एवं सामाजिक सुरक्षा विभाग से प्राप्त आंकड़ों के अनुसार दिसंबर 2019 में सत्ता में आने के बाद झारखंड सरकार ने कई पेंशन योजनाओं के तहत लाभार्थियों की संख्या में 200 प्रतिशत से अधिक की वृद्धि की है। दरअसल नवंबर 2000 में बिहार से अलग होकर नया राज्य बनने के बाद 19 सालों में कुल 6.6 लाख पेंशन पंजीकृत किया गया था, जो इस साल 27 मार्च तक बढ़कर इक्कीस लाख पैंतालीस हजार हो गए हैं।
ट्राई का नया आदेश, अगले पाँच दिनों में बंद हो सकते हैं दस अंकों के mobile number. Telecom regulatory authority of India आपको मोबाइल नंबरों को बंद कर सकता है। जी हाँ, इसके लिए ट्राई ने एक नियम बनाया है जिसके तहत आपका दस अंकों का मोबाइल नंबर बंद किया जा सकता है। हाल ही में एक रिपोर्ट में दावा किया गया था कि ट्राई अब अनरजिस्टर्ड मोबाइल नंबरों को बंद कर देगा। इन नंबरों से न तो कॉल की जा सकती है और न ही मैसेज भेजे जा सकते हैं। बता दें कि ट्राई दस अंकों के ऐसे नंबरों पर नकेल कस रहा है जिनका इस्तेमाल बिजनेस के लिए प्रमोशन कॉलिंग और मैसेजिंग के लिए किया जा रहा है। दरअसल ट्राई के नियमों के अनुसार प्रमोशनल कॉल के लिए अलग से नंबर जारी किए जाते हैं। ऐसे में अगर आप पर्सनल नंबर से प्रमोशनल कॉल करते हैं तो आपका नंबर बंद हो सकता है। ट्राई अब मोबाइल नंबर, जी हाँ, मोबाइल फ़ोन यूजर्स को परेशान करने वाले प्रमोशनल मैसेज भेजने के खिलाफ सख्त हो गई है। सरकार ला रही ऐसा ट्रैकिंग सिस्टम, तुरंत पकड़े जाएंगे वाहन चोर। देश में हर साल लगभग ढाई लाख गाड़ियां चोरी हो जाती हैं। देश की राजधानी दिल्ली में ही लगभग अड़तीस हज़ार, उत्तर प्रदेश में चौंतीस हज़ार और महाराष्ट्र में लगभग बाईस हज़ार गाड़ियां हर साल चोरी होती हैं। जब इन गाड़ियों को खोजने की बारी आती है तो पुलिस लगभग 400 वाहन ही खोज पाती हैं। High security number plate, vehicle tracking system, anti theft devices, तमाम प्रयासों के बावजूद वाहन चोरी की घटनाओं पर लगाम नहीं लग पा रहा। ऐसे में सरकार नई और एडवांस टेक्नोलॉजी लाने की तैयारी में है। National centre for communication security ने वाहन ट्रैकिंग डिवाइस के लिए इंडियन टेलीकम्युनिकेशन जी हाँ टेलीकम्युनिकेशन सिक्योरिटी इंश्योरेंस का एक ड्राफ्ट तैयार किया है। इस संबंध में जल्द ही मीटिंग होनी है। हालांकि मीटिंग की तारीख अभी तय नहीं हुई है। हनुमान जयंती पर गृह मंत्रालय ने जारी की एडवाइजरी। केंद्रीय गृह मंत्रालय ने हनुमान जयंती के मद्देनज़र राज्यों को एडवाइजरी जारी की है। देश के सभी राज्यों एवं केंद्र शासित प्रदेशों को त्यौहार के दौरान कानून व्यवस्था एवं शांति सुनिश्चित करने और समाज में सांप्रदायिक सद्भाव को बाधित करने की आशंका वाले कारकों पर नज़र रखने का बुधवार को निर्देश दिया गया है। इस साल हनुमान जयंती 6 अप्रैल को मनाई जा रही है। गृह मंत्रालय के कार्यालय ने ट्वीट कर कहा है कि राज्य केंद्र शासित प्रदेश की सरकारों को कानून व्यवस्था बनाए रखने, त्यौहार के दौरान शांति कायम रखने और समाज में सांप्रदायिक सद्भाव को बिगाड़ने की आशंका वाले हर प्रकार के कारक पर नज़र रखने के लिए प्रोत्साहित किया जाता है। केंद्रीय गृह मंत्रालय ने पिछले सप्ताह रामनवमी के दौरान देश के विभिन्न इलाकों में हुई सांप्रदायिक हिंसा के मद्देनज़र सभी राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों को यह परामर्श जारी किया है।
रेलवे ने कई पदों पर निकाली बम्पर भर्तियां। रेलवे में नौकरी की तलाश कर रहे युवाओं के लिए रोजगार पाने का सुंदर अच्छा मौका है। नॉर्थ वेस्टर्न रेलवे में असिस्टेंट लोको पायलट के पद पर वैकेंसी निकली है। ये भर्तियां general departmental competitive examination quota के अंतर्गत भरी जाएंगी। वे उम्मीदवार जो इन पद पर आवेदन करने की योग्यता और इच्छा रखते हों, वे एप्लीकेशन लिंक सक्रिय होने के बाद अप्लाई कर सकते हैं। अभी आवेदन शुरू नहीं हुए हैं। आवेदन शुरू होंगे सात अप्रैल 2023 से और इन पदों पर अप्लाई करने की लास्ट डेट है 6 मई 2023। इस रिक्रूटमेंट ड्राइव के माध्यम से असिस्टेंट लोको पायलट के कुल 238 पद भरे जाएंगे। इन पद पर आवेदन करने के लिए ज़रूरी है कि कैंडिडेट ने मैट्रिकुलेशन पास किया हो, साथ ही उसके पास संबंधित ट्रेड में आईटीआई डिप्लोमा भी होना चाहिए। विश्व स्वास्थ्य संगठन का खुलासा, दुनिया में हर छह में से एक व्यक्ति बांझपन का शिकार। बांझपन एक स्वास्थ्य समस्या बनती जा रही है। महिला और पुरुष दोनों ही इस समस्या का सामना कर रहे हैं। दुनिया का हर छठा शख्स इनफर्टिलिटी की समस्या से जूझ रहा है। यह जानकारी विश्व स्वास्थ्य संगठन द्वारा जारी बांझपन की पहली रिपोर्ट में दी गई है। इस रिपोर्ट के मुताबिक जानकारी में साल दो हज़ार जी हाँ उन्नीस सौ नब्बे से 2021 तक के डेटा को शामिल किया गया था। डब्ल्यू एच ओ के अनुसार गरीब, अमीर और मध्यम तीनों आय वर्ग के देशों में बांझपन की समस्या बढ़ रही है और उनके बीच बांझपन की व्यापकता दर में सीमित अंतर है। निम्न और मध्यम आय वाले देशों में 16.5 प्रतिशत की तुलना में अमीर देशों में बांझपन की आजीवन व्यापकता दर 17.8 प्रतिशत है। अब सीआईएसएफ में भी पूर्व अग्निवीरों को 10 प्रतिशत आरक्षण। केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल विंग में सिपाही की पद, जी हाँ सिपाही की भर्ती में पूर्व अग्निवीरों को 10 फीसदी आरक्षण दिया गया है। गृह राज्य मंत्री नित्यानंद राय ने संसद में इनकी, जी हाँ इसकी जानकारी दी है। उन्होंने कहा कि गृह मंत्रालय ने सीआईएसएफ विंग में ग्रुप बी और सी के पदों की भर्ती नियम 2010 में संशोधन को अधिसूचित किया है। इसमें सिपाहियों की भर्ती में पूर्व अग्निवीरों को 10 फीसदी आरक्षण दिया गया है। गृह राज्य मंत्री ने कहा कि सरकार ने केंद्रीय सशस्त्र पुलिस बलों और असम राइफल्स में सिपाही राइफलमैन के पद पर भर्ती में पूर्व अग्निवीरों के लिए 10 प्रतिशत आरक्षण की नई श्रेणी के निर्माण को मंजूरी दी है। निर्धारित ऊपरी आयु सीमा में तीन वर्ष की छूट भी दी गई है। उन्होंने बताया कि अग्निवीर, जी हाँ अग्निपथ योजना के पहले बैच के उम्मीदवारों को निर्धारित ऊपरी आयु सीमा से आगे पाँच वर्ष की अतिरिक्त छूट दी जाएगी।
देश में दर्ज किया गया कोरोना के 4,435 नए मामले। देश में पिछले 24 घंटों के भीतर कोरोना के 4,435 नए मामले सामने आए हैं। बड़ी बात यह है कि सक्रिय मामलों की संख्या अब तेईस हजार के पार पहुंच गई है। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय की ओर से जारी ताज़ा आंकड़ों के अनुसार देश में अब तेईस हजार इक्यानवे सक्रिय मामले हैं। कोरोना से देश में अब तक तिरपन हजार नौ सौ सोलह लोगों की मौत हो चुकी है। वहीं चार करोड़ इकतालीस लाख उन्यासी हजार सात सौ बारह लोग कोरोना से जंग जीत चुके हैं। पिछले दिन कोरोना के एक लाख इकतीस हजार छियासी टेस्ट किए गए।